हेलो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे एक इंग्लिश की story जिसे हिंदी में अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। और ये story है the ant and the grasshopper. इसमें एक चींटी और ग्रास रोपर होता है चिड्डा, तो उनके बारे में एक story दी हुई है। चलो इसको रीड करते हैं, देखते हैं। A long time ago, long time ago यानी कि बहुत, एगो होता है पहले, यानी एक बहुत समय पहले की बात है। An ant and a grasshopper lived in a garden. क्या था? आंट, आंट यानी कि चींटी, एंड ग्रास रोपर यानी टिड्डा, लीव्ड यानी रहना, in a garden close to some grain field. Grain का मतलब क्या होता है? ग्रेन होता है अनाज। अब अनाज में क्या आएगा? गेहूं, चावल, ये जो होता है सब अनाज में होता है। और फील्ड होता है, फील्ड का मतलब होता है मैदान। तो क्या था? एक बहुत समय पहले एक आंट, चींटी और ग्रास रोपर यानी टिड्डा कहाँ रहते थे? एक गार्डन में रहते थे जहाँ पे अनाज के, अ, मैदान थे, उनके पास रहते थे। ठीक है, ये देखो इस पिक्चर में दिखाया हुआ है, ये है चींटी इधर और ये है इधर टिड्डा। नेक्स्ट है the happy luck, the happy go lucky and merry grasshopper always spend his time singing and dancing. तो जो ग्रास रोपर था वो क्या करता था? अपना सारा टाइम स्पेंड करता था। स्पेंड करना होता है बिताना। ऑलवेज यानी हमेशा, हमेशा वो अपना समय कैसे बिताता था? सिंगिंग यानी गाना गाकर, डांसिंग यानी नाच कर, इन द गार्डन, गार्डन में वो अपना समय कैसे बिताता था? गाना गाकर और डांस करके। हिज फ्रेंड, हिज किसके लिए यूज हुआ है? हिज यूज हुआ है, अ, उस ग्रास रोपर के लिए। तो ग्रास रोपर की ये जो फ्रेंड थी कौन थी? ये आंट थी। The little ant was always busy working, यानी कि वो जो छोटी सी आंट थी, ये सारी चींटियां थी, वो ग्रास रोपर की तरह हमेशा अपना समय बर्बाद नहीं करती थी। वो क्या करती थी? हमेशा अपने काम में बिजी रहती थी। ऑलवेज यानी कि हमेशा। Even at the peak of summer, summer होता है गर्मियाँ, इवन यानी कि पीक ऑफ, uh, समर यानी कि जब बहुत ज़्यादा गर्मियाँ होती थी, the ant carried food grain from the nearby field on her back and store them safely in her home. क्या करती थी जो आंट थी, कैरिड होता है लेना, आंट क्या करती थी? फूड यानी खाना, अ, जैसे ये दिखा रखा है इस पिक्चर में, इकट्ठा करती थी, चाहे कितनी भी गर्मी होती थी।
फ़ील्ड से एंड बैक स्टोर स्टोर होता है जमा करके रखना, ये ना स्टोर इसका मतलब होता है स्टोर करके रखना, जमा करके रखना। कहाँ पे? सेफली इन हर होम अपने घर के अंदर खाना जमा करती थी। देखो इस पिक्चर में जैसे दिखाया है, पहले ग्रेन से ऐसे दाना चुगती थी एक एक करके लेकर आती थी और अपने घर में अच्छे से इसे स्टोर करती थी, रखती थी। The grasshopper always made fun of the hard working ant. Fun grasshopper क्या करता था? हमेशा उनके साथ फन यानी मज़ाक करता था। जो ये चींटियाँ उनका, जो चींटियाँ जो अपना खाना लेके जाती थी, ग्रास रोपर क्या करता था? हमेशा उनका मज़ाक उड़ाता था या उनके साथ फन करता था। He often asked her to leave all that work and join him in singing and dancing. वो क्या कहता था ग्रास रोपर? उनसे कहता था टू लीव, लीव होता है छोड़ना, ये सारे काम छोड़ो, ज्वाइन हिम सिंगिंग, उसका गाना सुनो और उसके साथ डांस करो। ये मतलब ग्रास रोपर इनसे कहता था चींटियों से कि खाना इकट्ठा करना बंद करो, मेरा गाना सुनो और मेरे साथ डांस करो। Come on my friend, what is the need to sweat it out in this hot summer sun. कहता है come on my friend, come on मेरे दोस्त, व्हाट इज नीड, नीड होती है जरूरत, टू स्वेट, स्वेट होता है ये पसीना, तो कहता है आपको पसीना बहाने की क्या जरूरत है हॉट समर, इतनी गर्मी में। The grasshopper ask the ant, asked होता है पूछना, तो ग्रास रोपर आंट से पूछता है इतनी गर्मी में पसीना बहाने की क्या जरूरत है। I am preparing for the winters, the ant replied. तो आंट होती है चींटी, क्या कहती है उस ग्रास रोपर से, मैं अपना विंटर्स यानी कि सर्दियों के लिए खाना इकट्ठा कर रही हूँ। रिप्लाइड होता है जवाब देना, तो किसको जवाब देती है वो? ग्रास रोपर उसे कहती है कि मैं तो मेहनत करूँगी, मैं तो अपना खाना अपने विंटर्स यानी सर्दियों के लिए इकट्ठा कर रही हूँ। The ant refused to join the grasshopper and continued gathering grains instead. तो रिफ्यूज होता है मना करना, आंट क्या करती है मना कर देती है ग्रास रोपर को to join continue gathering the, मतलब ग्रास रोपर उनसे कहता है ना कि इतना काम छोड़ो, मेरे स, मेरा गाना सुनो और डांस करो, तो वो उसको रिफ्यूज कर देती है, मना कर देती है। गैदरिंग होता है फिर से इकट्ठा करना, तो वो क्या करती है अपने खाना फिर से इकट्ठा करने लग जाती है।
She kept herself busy storing food supply for the cold and harsh winter when it would be difficult for her to venture out. तो क्या करती है वो अपने आप को बिजी रखती है। स्टोरिंग होता है जमा करना, फूड को जमा करने में, ठीक है, ताकि जब कोल्ड हार्श विंटर आए, मतलब जब बहुत ज़्यादा सर्दी आएंगी, कहीं पे बाहर नहीं निकल पाएंगे, तब हमें क्या होगा, हमारे पास खाना पहले से ही रखा होगा, हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए वो क्या करती है, चींटी गर्मियों में ही मेहनत करती है। The grasshopper laughed at her and told her there was enough food for lifetime. तो ग्रास रोपर क्या कहता है, ग्रास रोपर पहले तो लाफ करता है, लाफ्ड होता है हंसना, तो ग्रास रोपर चींटी की बात सुनकर हंसता है। एंड टोल्ड हर, टोल्ड होता है कहना, हर चींटी के लिए यूज हुआ है, तो किससे कहता है, चींटी से कहता है there was enough food for lifetime, यहाँ आसपास देखो हमारे पास बहुत सारा फूड है अपनी पूरी लाइफ टाइम के लिए। कौन कहता है, ग्रास रोपर कहता है चींटी से। The ant however never stopped working throughout the summer. लेकिन क्या करती है आंट, उसकी बात नहीं सुनती है और नेवर स्टॉप्ड, वो रुकती भी नहीं अपना काम करने से। पूरी गर्मी वो क्या करती है, अपना अनाज इकट्ठा करती है और अपने घर में ले जाती है। The grasshopper continue to sit in the shade of the garden trees. Grasshopper क्या करता है, ग्रास रोपर ये इसमें गार्डन में पेड़ के नीचे शेड होती है छाव, तो पेड़ के नीचे की छाव में बैठा रहता है आराम से, सिंग हैपली और आराम से गाना गाता है, वो कोई मेहनत नहीं करता। Summer gradually came to an end. क्या होता है, समर यानी गर्मियां धीरे धीरे खत्म होने वाली हैं। But that did not affect the grasshopper. लेकिन ग्रास रोपर तो अपनी मस्ती में रहता है, वो कोई काम नहीं करता, आराम से आलसी बन के लेटा रहता है, उसके ऊपर कोई असर नहीं होता। It also did not stop the ant from relentlessly carrying food grains from the fields to her homes. Relentlessly क्या होता है, इसका मतलब होता है लगातार। It also did not stop ant, तो आंट क्या होती है, आंट उसकी बात सुन के उसे देख के स्टॉप नहीं होती, वो क्या करती है, लगातार कैरिंग फूड, अपना food grain from the fields of her home, वहां से फील्ड ग्रेन्स वो क्या करती है, अनाज उठाती है फील्ड से और अपने घर में स्टोर करती है। She stopped by and advised her grasshopper friend to start storing food for the winters for himself too. क्या करती है वो, कहती है इस सब गाना गाना ये सब छोड़ो और अपना एडवाइस करती है, उसको सलाह देती है। एडवाइस करना क्या होता है, सलाह देना ग्रास रोपर को कि फ्रेंड तुम भी अपना खाना स्टोरिंग स्टोर करो, अभी से इकट्ठा करो। Winter for herself too, क्योंकि सर्दी आएँगी तो तुम्हें भी कहीं खाना नहीं मिलेगा। Stop wasting your time and start gathering some food. अपना टाइम वेस्ट करना बंद करो। वेस्ट करना क्या होता है? बर्बाद करना। कहती है अपना टाइम गाने गाने में और नाचने में और ये आलसी बन के पड़े रहने में बंद करो और अपने लिए खाना इकट्ठा करो। You will need it in the winters, the ant urged. क्या कहती है? तुम्हें भी खाने की जरूरत पड़ेगी। वह अर्ज होता है आग्रह करना, निवेदन करना, तो वो उससे आराम से कहती है, निवेदन करके कहती है कि तुम तुम्हें भी खाने की जरूरत पड़ेगी, तो अभी से खाना इकट्ठा करना शुरू कर दो। The grasshopper only smiled and said. Smiled होता है वो मुस्कुराता है, कौन? ग्रास रोपर। और कहता है, सैड होता है कहना, कहता है there is lots lots of time, अभी हमारे पास बहुत सारा टाइम है। Right now all is fine, और अभी सब कुछ ठीक है, इतना खाने की भी जरूरत नहीं है। The ant struck away and continue with her daily routine. अब यहाँ पे आया एक वर्ड स्ट्रक्ड। स्ट्रक्ड का मीनिंग होता है सरक जाना, मतलब वहाँ से निकलना, निकल जाना। तो आंट उसे पहले तो समझाती है कि अपना टाइम वेस्ट मत करो। जब उसे लगता है ग्रास रोपर उसकी बात नहीं सुन रहा है तो वो क्या करती है, वहाँ से स्ट्रक्ड यानी निकल जाती है and continue with her daily routine, और अपने काम में लग जाती है। उसका काम क्या था? अपना खाना इकट्ठा करने, अपने खाने को स्टोर करने में लग जाती है। The season soon change. Season क्या होता है? सीजन होता है मौसम। क्या होता है? पहले तो गर्मी होती, अब क्या होता है? धीरे धीरे सर्दियाँ आनी शुरू हो जाती है। Winter brought in freezing temperatures. Brought क्या होता है? ब्रॉट होता है लाना। तो विंटर क्या करता है? विंटर लाता है फ्रीजिंग टेम्परेचर। टेम्परेचर का मतलब होता है तापमान। जब सर्दियां होती है तो क्या होता है? फ्रीज करने वाला, मतलब जमा देने वाली ठंड पड़ती है। And the grasshopper realised he had no food. Realised होता है उसे पता लगता है। किसको? ग्रास रोपर को पता लगता है, अरे दूर दूर तक तो कहीं भी खाना नहीं है और मैंने तो खाना इकट्ठा भी नहीं करा, अब मैं क्या करूं? He looked around to find some, but he was so cold that he could not hardly move. वो क्या करता है? लुक अराउंड, वो अपने आसपास देखता है कि कहीं कुछ फूड मिल जाए। But he was so cold, पर इतनी ठंड पड़ रही होती है, ही कुड हार्डली मूव, और उसे चलने में भी बहुत दिक्कत होती है क्योंकि ठंडी हवा चल रही होती है। Everything was covered with snow. Her covered होता है ढक जाना, सब कुछ बर्फ से ढक चुका था, कहीं दूर तक खाने के लिए कुछ भी नहीं था।
He snuggled all by himself to remain warm. Snuggled का मतलब क्या होता है? देखो एक वर्ड आया है स्नगल्ड, ये होता है लिपटा हुआ या ठहरना। तो क्या करता है, वह ठहरता है एक जगह। जब मतलब अगर ठंडी हवा चल रही है, अगर आप उसमें चलते रहोगे तो क्या होगा, आपको और ज़्यादा ठंड लगेगी। वार्म होता है गर्म करने के लिए, तो अपने आप को गर्म करने के लिए एक जगह ठहरता है, रुकता है। सडनली, सडनली का मतलब होता है अचानक। ही रिमेम्बर्ड, रिमेम्बर्ड होता है उसे याद आता है। हिज, हिज गुड फ्रेंड, उसकी तो एक अच्छी फ्रेंड है, द आंट, कौन? चींटी। एंड थॉट टू हिमसेल्फ, वो उसके बारे में सोचता है। She will surely offer me a roof, roof होती है छत, तो क्या कहता है, वो जरूर मुझे अपने घर में बुलाएगी। She has saved a lots of food, वो गर्मियों में बहुत सारा फूड भी इकट्ठा कर रही थी। I am sure she will offer me that too, वो मुझे अपने घर में भी रखेगी और मुझे खाना भी जरूर खिलाएगी। फिर क्या करता है वो grasshopper? He quickly dragged his cold feet to the ant's house and knocked on her door. अब एक वर्ड आया है ड्रैग्ड। ड्रैग्ड का मीनिंग होता है घसीटना, मतलब क्या करता है वो क्विकली, इतनी ठंड में जल्दी से अपने पैर घसीटता हुआ जाता है। फीट होता है पैर। आंट्स हाउस एंड नॉक्ड होता है खटखटाना। क्या करता है, उसका दरवाजा नॉक करता है ऑन हर डोर, किसका? आंट का। Let me in for I am cold, weak and hungry. कह रहे मेरी बात सुनो, मुझे ठंड लग रही है, मैं बहुत वीक यानी कमज़ोर हो चुका हूँ, हंगरी यानी मुझे भूख भी लग रही है। माय डियर फ्रेंड, मेरी अच्छी दोस्त, ही सेड, कौन कहता है? ग्रास रोपर कहता है। The ant open the door just a little bit. Ant क्या करती है? ओपन होता है खोलना, डोर होता है दरवाजा। आंट आती है थोड़ी सी देर बाद, लिटिल बीट दरवाजा खोलती है। She did not let the grasshopper in, लेकिन वो ग्रास रोपर को अपने घर के अंदर नहीं बुलाती है। She refuse to offer him any food too. Refused होता है मना करना, मतलब वो उसको कोई भी खाना भी नहीं देती है। The cold and hungry grasshopper was weak. Cold यानी ठंड के मारे, हंग्री ग्रास रोपर यानी भूखा जो ग्रास रोपर था वो क्या हो गया था, बहुत ज़्यादा वीक हो गया था। I will sing to you for free. Grasshopper कहता है प्लीज़ मुझे अपने घर में रख लो, खाना दे दो, मैं तुम्हारे लिए फ्री में गाना गाऊंगा। माय फ्रेंड ही बैग्ड। अब एक वर्ड आया है बैग्ड। बैग्ड होता है याचना करना, विनती करना, मतलब वो हाथ जोड़ के करता है, चींटियों के सामने विनती करता है कि मुझे अपने घर में बुला लो और प्लीज़ मुझे खाना दे दो, मैं तुम्हारे लिए फ्री में गाना गा दूंगा।
अब देखो चींटी क्या कहती है? Do you remember how hard I work during the hot summers do you remember remember का मतलब होता है, क्या तुम्हें याद है? हमने कितनी मेहनत करी थी समर्स में जब गर्मियाँ पड़ रही थी और तुम क्या कर रहे थे? आराम से ट्री की शेड में लेटे हुए थे और गाना गाते थे। The ant ask the grasshopper वो ग्रास रोपर से पूछती है, क्या तुम्हें याद है? I did that to provide myself with food during the cold season इसलिए मैंने गर्मियों में अपने लिए क्या करा था? फ़ूड इकट्ठा करा था ताकि मुझे सर्दियों में इधर उधर ना जाना पड़े। I had asked you to to do the same मैंने तुमसे भी कहा था कि तुम भी अपने लिए खाना इकट्ठा कर लो। You ignored पर तुमने इग्नोर करा था। इग्नोर करना होता है नजरअंदाज। तुमने मेरी बात तब नहीं सुनी थी। You ignored my words and laughed at me instead तुमने मेरी बात भी नहीं सुनी थी एंड लाफ्ड तुम मेरे पे हंसे भी थे। Sing for someone else please अपना गाना किसी और के लिए सुनाओ। कौन कहती है? चींटी कहती है, मुझे तुम्हारा गाना नहीं सुनना, किसी और को सुनाओ। I am sorry मुझे माफ़ करो but I have enough grains on myself तो चींटी कहती है, मुझे माफ़ करो, मेरे पास ग्रेन्स तो है मतलब अनाज तो है, पर वो ओनली फॉर माई सेल्फ वो मेरे लिए है और मेरे फैमिली के लिए भी है। The grasshopper then realized that he should have utilized his time better instead of wasting it on singing and lazing in the garden. Grasshopper को क्या होता है? रियलाइज़ होता है। रियलाइज़ होता है उसे रियलाइज़ होता है, पता लगता है कि उसने क्या करा था? अपना बहुत सारा टाइम वेस्ट कर दिया था। किसमें? गाना गाने में and lazing in the garden मतलब आलसी बन के गार्डन में लेटे रहने में। तो क्या है? मोरल ऑफ़ द story क्या थी? तो हमने देखा था कि आंट कितनी मेहनत करती है गर्मियों में ताकि सर्दियों में उसे आराम से रह सके। वहीं क्या होता है, वो ग्रास रोपर से भी कहती है कि तुम भी अपने लिए फ़ूड इकट्ठा कर लो, लेकिन ग्रास रोपर तब नहीं सुनता। तो मोरल ऑफ़ द story क्या है, इस story से हमें क्या सीखने को मिलता है? चलिए देखते हैं। The story of the ant and the grasshopper teaches us, हमें सिखाती है it is important to use your time well and add meaning in your life. ये बहुत ज़रूरी है कि आपको अपना time important and meaningful work करने में यूज़ करना चाहिए। ये नहीं है आप हमेशा खेल रहे हैं या टीवी देख रहे हैं, मोबाइल फ़ोन चला रहे हैं, तो यह क्या कर रहे हैं, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। बल्कि इसमें आपको इम्पोर्टेंट काम करना चाहिए। अगर आपको कोई होमवर्क मिलता है तो उसे टालो मत, तभी की तभी कर लो, है ना। You should always spend your time in a constructive manner. You should, तुम्हें अपना आ, क्या कहते हैं, टाइम कंस्ट्रक्टिव मैनर, एक अच्छे से काम में यूज़ करना चाहिए, अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। टाइम इज़ प्रीशियस, प्रीशियस होता है अमूल्य। टाइम क्या चीज़ है? टाइम ऐसी चीज़ है जो बहुत अमूल्य है, आप इसे पैसे देकर भी टाइम नहीं खरीद सकते। And you must make the most of it by doing positive things. इसलिए अगर आपके पास टाइम है, फ्री टाइम है, तो उसका यूज़ करो, उसे बर्बाद मत करो। तो आप बताना आपको ये story कैसी लगी। story हो गई फिनिश। आप इसको फिर से रीड करना, इसके जो मुश्किल वर्ड है, वर्ड मीनिंग है, इसको लिखना, उसको लर्न करना और एक बार फिर से रीड करना। Okay, thank you.